आज हम आपको सबसे आसान तरीके से 1-5 यानि 15 नमबर और 234 नमबर की हेल्प से नेशनल फ्लैग और नेशनल बर्ड का चेत्र बनाना सिखाएंगे जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना बस आप जल्दी से मारकर पेपर पेंसिल उठा लेजिएगा और हमारे साथ ही बनाना स्टार्ट कर दीजिए यहाँ पर 1 नमबर लिखिएगा इसके बाद दोस्तों इधर आप ऐसे एक 5 नमबर आसानी से लिख देंगे अब ध्यान से लिखिएगा नीचे के साइड में आपको लिखना होगा एक ऐसे 2 नमबर और इधर से लिख दीजिएगा बहुत ही आसानी से 3 नमबर यही नीचे ही दोस्तों आपको लिखना होगा एक 4 नमबर 1 5 हो गया 2 3 और 4 नमबर बहुत ही आसान होने वाला है जल्दी से आप मारकर पेपर पैंसिल उठा लिजिएगा और हमारे साथी बनाना स्टाट कर दीजिए इसको आप थोड़ा सा ऐसे आगे की तरफ बढ़ा देंगे यह हमारा लहराता हुआ तिरंगा बनेगा दोस्तों यहां से एक ऐसे लाइन ड्रो करिए एक लाइन आप इधर से ड्रो कर दीजिएगा आसानी से और इस लाइन को आप ऐसे नीचे की तरफ बढ़ा दीजिए बढ़ाने के बाद दोस्तों यहां से भी ऐसे लहराता हुआ आप लाइन एक बना दीजिए यहां पर एक छोटा सा पॉइंट लगा कर इधर आप आसानी से दोस्तों ऐसे छोटी छोटी लाइने ड्रोव कर देंगे लाइन ड्रोव जाने के बाद आपसे एक बहुत ही छोटा सा कोईशन भी है अगर आपको पता है हमारा देश कब आजाद हुआ था तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर हमें बताइएगा दोस्तों और इधर से इसको ऐसे हलका सा करके यहाँ पर यूँ मिलाइए और मिलाने के बाद दोस्तों जश्ट इसी के नीचे ही यहाँ से दिखिएगा इधर से आपको यहाँ पर मिलाना होगा फिर इधर ऐसे मिलाइए और यह वाला पोर्शन यहाँ पर मिला दीजिएगा इधार वाला आप इसको डार कर देंगे यह हो गया डार को जाने के बाद यहां से एक straight line आप skill की मदद से draw कर दीजिएगा इसको थोड़ा सा उपर बढ़ाएंगे और हमें बहुती सौधानी पूरवक दोस्तों इस line को कर देना होगा double यहां पर double करिए छोटा सा प्यारा सा circle यहां से एक ऐसे बनाईए इधर से line draw करके छोटे छोटे point लगा दीजिएगा सेम आप इधर भी ऐसे repeat कर देंगे इसको यहां से यह मिला देजिए देखिए लहराता हुआ अमारा तिरंगा बनके तायार हो गया है अब हम बनाएंगे national bird का चित्र इधर से ऐसे गुमाएंगे उपर के साइड में line draw करके छोटे छोटे ऐसे circle बना दीजिएगा और इधर से इसको कर देंगे ऐसे double यहां से यू मिला ये इसके बाद यहां से ऐसे कर दीजिएगा इसी के आगे ही आपको एक वी लेटर लिखना है और छोटा सा एक point लगा दीजिए दीए कितना आसान है एक आपको लगाना होगा दोस्तों इधर से भी ऐसे arc बनाईएगा इसको नीचे के तरह बढ़ा देंगे इधर से भी आप ऐसे line को बढ़ा देंगे यहां से एक ऐसे circle बनाकर इधर आप ऐसे चोटी-चोटी line ड्रो करेंगे यहां पर आपको 24 line count करके ड्रो कर देना होगा इधर से यूँ यहां पर हो जाया इधर ऐसे यह अब दोस्तों आपको यहां से ऐसे line ड्रो करते हैं इसको आगे के साइड में बढ़ा देना है इधर ऐसे grass बना देंगे देखी कितना प्यारा सा हमारा तिरंगा और मोर का चित्रबन के तायार हो गया है तो चलिए अब हम इन दोनों को आसानी से color भी करना सेख लेते हैं करता है भाउ हाद है